हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sahosoft Solutions पर और आप देखना शुरू कर चुके हैं React 18 का फुल ट्यूटोरियल सीरीज। आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं JSX के बारे में। हालांकि JSX को हम लोग बहुत ही डीप में देखने वाले हैं, क्योंकि JSX क्या है, React का कोर कॉन्सेप्ट है। अगर आप अच्छे तरीके से JSX को समझ लेते हैं, JSX पर अगर, अगर आप अच्छे तरीके से काम कर लेते हैं तो आप React JS में एक्सपर्ट बन जाएंगे। आप React JS में कोई भी चीज़ें आप इम्प्लीमेंट कर पाएंगे, कोई भी रिक्वायरमेंट को आप कोड में कन्वर्ट कर पाएंगे, लिख पाएंगे। ठीक है, तो इसलिए ये जो JSX है ये क्या है, क्या क्या हम लोग JSX के थ्रू कर सकते हैं, JSX हमें क्यों यूज करनी चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। और JSX के जो भी एडवांटेज है, जो भी JSX के फीचर्स है, उसके बारे में आपको अच्छे तरीके से पता होना चाहिए और इस पर आपका अच्छे तरीके से हैंड्स ऑन होना चाहिए। आप इस पर अच्छे तरीके से अपना कमांड कर लीजिए, कोड कर लीजिए, तब जा कर के आप React JS में जो भी कुछ करना चाहेंगे आप अच्छे तरीके से बिल्कुल ही इजीली, बिल्कुल ही इजी वे में आप कर सकते हैं। अगर आप इसको स्किप कर देंगे, अच्छे तरीके से नहीं सीखेंगे तो React JS में आपको हर कदम पर दिक्कत होने वाला है। इसलिए हम लोग React 18 के इस सीरीज में JSX को इन डीप, इतना डीप कि इससे ज़्यादा डीप हो ही नहीं सकता, इतना ज़्यादा डीप में हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पर छोटे-छोटे बहुत सारे वीडियो हो सकते हैं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो बने रहिए आप लोग हमारे इस चैनल के साथ, और अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर करिए ताकि सबको React JS सीखने का मौका मिले। और वीडियो अच्छा लगेगा तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। आज की इस वीडियो में हम लोग केवल देखने वाले हैं कि JSX क्या होता है और JSX क्यों यूज करते हैं। ठीक है, बाद का जो भी इसका काम है वो हम लोग धीरे-धीरे आने वाले वीडियो में देखते रहेंगे। ठीक है, लेकिन आज के वीडियो में हम लोग तो हम लोग देखने वाले हैं कि JSX क्या होता है और React JS में हम लोग JSX क्यों यूज करते हैं, यूज करने का जो रीजन है वो क्या है। ये फंडा आपका पहले क्लियर होना चाहिए। जब तक ये फंडा क्लियर नहीं होगा कि क्यों यूज करते हैं तो आप एम ही इस पर सीख लेंगे, अच्छा React JS में JSX होता है, इसको पढ़ना होता है। ऐसा नहीं, क्यों यूज करते हैं, क्या मजबूरी रही होगी हमारी कि जो हम JSX अब यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं या आपको पढ़ाने जा रहे हैं और आपको सीखना जरूरी है। खुद React JS के React JS भी आपको रिकमेंड करता है कि आप JSX use करिए। हालांकि JSX React JS में यूज करना मैंडेटरी नहीं है, कंपलसरी नहीं है, लेकिन React JS खुद भी आपको रिकमेंड करता है कि अगर आप React JS पर आपका कोई अपना वेब एप्लीकेशन डेवलप करना चाहते हैं तो आप JSX use करिए। ये आपके डेवलपमेंट को काफ़ी काफी इजी कर देगा। तो क्या है JSX, चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। देखिए तो आज का टॉपिक क्या है, व्हाट इज JSX। इतना डीप में हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं JSX के बारे में कि आपको अगर कुछ भी पहले से पता नहीं होगा तो भी आप यहाँ पर एक्सपर्ट बन जाएंगे। ठीक है, देखिए JSX stands for JavaScript XML, यानी कि JSX का जो फुल फॉर्म है वो क्या है, जावास्क्रिप्ट। JS का मतलब क्या, जावास्क्रिप्ट, और X का मतलब क्या, XML, यानी कि JSX stand for JavaScript XML। ये जो JSX है इस वर्ड से बनाया गया है, जावास्क्रिप्ट XML वर्ड से लिया गया है। ठीक है, JSX is basically a syntax extension of JavaScript. ये जावास्क्रिप्ट का सिंटैक्स एक्सटेंशन है, नथिंग एल्स। क्या है, जावास्क्रिप्ट का सिंटैक्स एक्सटेंशन। ठीक है, अभी थोड़ा सा डिफिनेशन देख लीजिए, हो सकता है कि अभी आपको समझ में ना आए, ठीक है, लेकिन थोड़े ही सी टाइम के बाद आपको सब कुछ समझ में आने लगेगा कि क्या कहने का मतलब है, सिंटैक्स एक्सटेंशन कहने का मतलब क्या है, सब कुछ धीरे धीरे समझ में आने लगेगा। ठीक है, यानी कि जावा JSX क्या है, जावास्क्रिप्ट का सिंटैक्स एक्सटेंशन है। ठीक है, देखिए ये करता क्या है, it helps us to write HTML in JavaScript and the form of form the basis of React development. ये हमें हेल्प करता है कि आप जावास्क्रिप्ट में HTML को लिख सकते हैं। जब आप रिएक्ट डेवलपमेंट करेंगे तो आप जावास्क्रिप्ट में आप HTML को लिख सकते हैं। ठीक है, मींस अगर हम सिंपल भाषा में बात करेंगे तो JSX is a JavaScript syntax extension used to used in React to easily write HTML and JavaScript together. यानी कि JSX क्या है, JSX एक जावास्क्रिप्ट का सिंटैक्स एक्सटेंशन है जो हमें कैपेबिलिटी प्रोवाइड करता है कि आप React JS में आप इजीली जावास्क्रिप्ट को और HTML को दोनों को एक साथ लिख सकते हैं। दोनों को आप एक साथ मिक्स करके React React JS में आप कोड कर सकते हैं। यानी कि ये जावास्क्रिप्ट का ही का, का ही सिंटैक्स क्या है, एक्सटेंशन है। अगर आप जो जो नॉर्मल जो जावास्क्रिप्ट है उसमें आप HTML का कोड नहीं कर सकते हैं। जावास्क्रिप्ट जो है उसमें आप नॉर्मली HTML का कोड नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये JSX क्या है, उसी जावास्क्रिप्ट का सिंटैक्स एक्सटेंशन है। उसी जावास्क्रिप्ट का सिंटैक्स एक्सटेंशन, उसका सिंटैक्स को एक्सटेंड कर दिया गया है। अब वो क्या कर सकता है, अब आप जावास्क्रिप्ट के साथ HTML को भी लिख सकते हैं, यानी कि दोनों को मिक्स करके आप कोड कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? यानी कि जो जो नॉर्मल जो जावास्क्रिप्ट है उसमें आप HTML को मिक्स नहीं कर सकते, उसमें आप HTML का कोड नहीं कर सकते हैं, दोनों अलग अलग होता है। अगर आप लोग ध्यान, अगर आप लोग पहले से कोड किए होंगे तो आप लोग क्या देखे होंगे कि HTML का कोड अलग होता है और जावास्क्रिप्ट का कोड हम लोग अलग लिखते हैं स्क्रिप्ट टैग के अंदर, या डॉट या डॉट जेएस एक्सटेंशन से एक फाइल बनाते हैं उसमें हम लोग हम लोग कोड करते हैं। यानी कि जो जावास्क्रिप्ट का जो कोड होता है वो बिल्कुल ही सेपरेट होता है, उसमें हम लोग HTML का कोड नहीं करते हैं, ना ही उसमें हम लोग एंकर टैग लेते हैं या एच वन एच टू या डी पैराग्राफ, ऐसा कोई भी एलिमेंट HTML का हम लोग उसमें नहीं लिखते हैं। जावास्क्रिप्ट मतलब जावास्क्रिप्ट का ही उसमें हम लोग कोड करते हैं। ऐसा नहीं करते कि हम लोग एक, एक वेरिएबल बनाए और उसमें जावास्क्रिप्ट का कोड कर दिए, उसमें सॉरी एक वेरिएबल लिए और उसमें हम लोग एक HTML का एलिमेंट रख दिए, ऐसा वो सिंटेक्स सपोर्ट नहीं कर सकता जो नॉर्मल जावास्क्रिप्ट है। अब वही जावास्क्रिप्ट का, का, का जो सिंटेक्स है उसको एक्सटेंड कर दिया गया, उसका नाम क्या दे दिया गया, JSX। अब वो सपोर्ट करेगा कि अब आप जावास्क्रिप्ट के साथ HTML को भी रख सकते हैं, दोनों को एक साथ रख करके आप कोड कर सकते हैं, दोनों को आप एक साथ मिक्स करके कोड कर सकते हैं। और ऐसा हम लोग कब करते हैं, React JS का जब हम लोग कोड करते हैं तब, यानी कि जब आप React JS में आप कोई भी बनाइएगा एप्लीकेशन तो उसमें आप HTML का कोड और जावास्क्रिप्ट का कोड एक साथ कर सकते हैं, दोनों को एक साथ मिक्स करके मिक्स करके कोड कर सकते हैं। ऐसा क्यों करना पड़ता है ये भी हम देखेंगे, ठीक है। तो I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा, आ गया होगा कि JSX क्या है। बहुत सारे लोगों को बस मतलब नहीं होता कि JSX क्या है, बस वो कोड करना जानते हैं, लेकिन हमने आप लोगों को बताया कि JSX का एक्चुअली में मतलब क्या है, ठीक है। फिर भी अगर आप लोगों को अगर कोई भी डाउट होगा तो वीडियो में कमेंट करिए, वीडियो अच्छा लगे तभी आप लोग वीडियो में कमेंट करके आप हमारा उत्साह बढ़ा सकते हैं। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। अब जैसे सपोज कर लीजिए, जैसे हमने बोला क्या कि आप जावास्क्रिप्ट के साथ HTML को एक साथ लिख सकते हैं, मिक्स करके कोड कर सकते हैं। जैसे सपोज, सपोज करिए, एग्जांपल देखिए कि हमने यहाँ पर क्या लिया है, कॉन्स्ट JSX, कॉन्स्ट लीजिए, वैर लीजिए, लेट लीजिए, जो जो भी लीजिए, ठीक है। हमने यहाँ पर मान लीजिए कोई भी लिया एक वेरिएबल, ठीक है, ऐसा कोई भी वेरिएबल ले लिया मान लीजिए, ठीक है। इसका नाम थोड़ा सा अच्छा दिया हमने JSX। इसमें हमने क्या रखा हुआ है, h1 टैग रखा हुआ है, जिस चीज के अंदर हमने क्या लिखा है, दिस इज JSX, ठीक है। इसका कलर थोड़ा सा चेंज कर दे रहा हूँ, मान लीजिए नहीं दिख रहा है साफ साफ, ठीक है। तो अब साफ साफ दिख रहा होगा। ये क्या है, एक वेरिएबल ये हमने कॉन्स्ट JSX जिसमें हमने h1 टैग को रख दिया। अब देखिए, अब ये वाला कोड क्या है, ये जावास्क्रिप्ट है, हमने वेरिएबल बनाया है जावास्क्रिप्ट में, और इस जावास्क्रिप्ट में हमने क्या असाइन किया है, HTML। अगर आप नॉर्मल कोई जावास्क्रिप्ट अगर आप कोड करिएगा विदाउट JSX, जहां पर JSX को सपोर्ट नहीं किया जा रहा हो, तो वहां पर ये काम नहीं करेगा। अगर आप लोग नॉर्मल HTML जावास्क्रिप्ट के अंदर अगर आप ये कोड करिएगा तो जावास्क्रिप्ट ये सिंटैक्स सपोर्ट नहीं करेगा। आप जावास्क्रिप्ट ये क्या है, ये जावास्क्रिप्ट का कोड है, इसके अंदर आप HTML का कोड असाइन नहीं कर सकते हैं। उसमें आप या तो number, boolean, array, object, string ये सब ही रख सकते हैं। अगर आपको नॉर्मल प्लेन जावास्क्रिप्ट में अगर आपको ये h1 टैग रखना होगा तो आपको इसको स्ट्रिंग फॉर्मेट में रखना होगा, ऐसे रखेंगे, ऐसे रखेंगे तो अब ये स्ट्रिंग बन गया, ये HTML का एलिमेंट नहीं है, ऐसे सपोर्ट करेगा ये। लेकिन JSX में अगर आप आते हैं तो आप ये जावास्क्रिप्ट के साथ HTML का भी कोड रख सकते हैं, दोनों को मिक्स करके आप कोड कर सकते हैं।
और ये हमारे लिए बहुत ही बेनिफिशियल साबित होता है। कैसे धीरे धीरे सब कुछ आप लोगों को समझ में आने लगेगा और मजा भी आने लगेगा JSX का कोड करने में, और आप खुद ही बोलिएगा कि आई लव JSX, इतना मजा आप लोगों को आएगा, इतना सब कुछ आप इजीली कर पाएंगे, ठीक है। और लगेगा अरे यार ये ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। तो सब कुछ हम लोग यहाँ पर धीरे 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 देखने वाले हैं, ठीक है। देख लीजिए, साथ साथ हमने हमने यहाँ पे लिखा भी हुआ है, ठीक है, कि this is simple JSX code. ये हालांकि अभी सिंपल हमने लिखा हुआ है, अभी बहुत बड़ा बड़ा कोड होता है JSX का, ठीक है। This is simple JSX code in React, ठीक है। React JS में हम लोग JSX का कोड हम लोग ऐसे ही करते हैं, ठीक है। But the browser does not understand the JSX। देखिए अगर आप ऐसे करते हैं, देखिए आप, आप लोग बात समझिएगा कि जो हमारा ब्राउजर है, जो भी आप लोग ब्राउजर यूज करते होंगे, क्रोम, मोजिला, फायरफॉक्स, एज वगैरह, ठीक है, सफारी, जो भी यूज करते होंगे, वो जो ब्राउजर है वो आप वो HTML को अंडरस्टैंड करता है, XML को अंडरस्टैंड करता है और जावास्क्रिप्ट को अंडरस्टैंड करता है। इस JSX को वो अंडरस्टैंड नहीं करता है, ये इस JSX को वो अंडरस्टैंड नहीं करता। वो न, उसको चाहिए क्या, normal plain HTML, plain JavaScript. वो सिंटैक्स एक्सटेंशन, जो एक्सटेंशन है जावास्क्रिप्ट का, यानी कि JSX, उसको वो अंडरस्टैंड नहीं कर पाता है। उसका जो कंपाइलर है वो जे जावास्क्रिप्ट के इंजन के अंदर नहीं लिखा गया है, ब्राउजर के अंदर इंटीग्रेट नहीं किया गया है। यानी कि ब्राउजर कुल मिलाकर के ब्राउजर आपके JSX के कोड को समझ नहीं पाता है। यानी कि अगर आप ऐसा कोड करते हैं तो ब्राउजर जो है इसको समझ नहीं पाता है, उसको लगता है कि ये फालतू है, ये कुछ है ही नहीं, ठीक है। तो अब हालांकि अगर आप, आप ऐसा कोड करते हैं तो आपको समझाना पड़ेगा ब्राउजर को कि भाई घबराओ मत, आपको जो चीज समझ में आ रहा है ना हम आपको वही दे देंगे। यानी कि React JS क्या करता है बीच में, React JS का जो कंपाइलर है, इसके लिए React JS के पास कंपाइलर है जिसके अंदर बेबल का कोई यूज में लिया जा रहा है। बात समझिएगा, दिक्कत क्या है, डेवलप React JS बोलता है डेवलपर से कि आप JSX का कोड करिए इस तरीके से, यानी कि आप HTML को जावास्क्रिप्ट में मिक्स करके आप कोड कर लीजिए, दोनों को आप एक साथ कोड करिए, React JS developer से बोलता है। और दिक्कत क्या है, ब्राउजर इसको समझ नहीं पाता है, ब्राउजर को प्लेन जावास्क्रिप्ट समझ में आता है, ब्राउजर को JSX समझ में नहीं आता है। तो React JS का जो कंपाइलर है उसके अंदर एक बेबल का रोल होता है। बेबल इस JSX के कोड को ट्रांसफॉर्म करता है किसमें, जावास्क्रिप्ट में, ठीक है। अब इस कोड को क्या कर देगा, जावास्क्रिप्ट में ट्रांसफॉर्म कर देगा, ठीक है। इसको जावास्क्रिप्ट में ट्रांसफॉर्म कर देगा, जैसा कोड चाहिए आपके ब्राउजर को वैसा ये कोड आपको दे देगा। इसको ट्रांसफॉर्म करके HTML में दे देगा, रिटर्न करा देगा और जावास्क्रिप्ट में रिटर्न करा देगा। मतलब कि जो ब्राउजर को समझ में आएगा उतना ये उसको कंपाइल करके वैसा कोड जनरेट करके उस ब्राउजर को दे देगा कि हाँ भैया अब लो समझो, अब तो आपको समझ में आ जाएगा। क्योंकि JSX क्या है, कुछ भी नहीं, बस इसके अंदर अलाउ करने का सिंटैक्स एक्सटेंड कर दिया गया है। क्या अलाउ करने का, जावास्क्रिप्ट को और HTML को एक साथ लिखने का जो सिंटैक्स है, सपोर्ट कराने का सिंटैक्स को एक्सटेंड कर दिया गया है जावास्क्रिप्ट में, ठीक है, जो कि ब्राउजर समझ नहीं पाता है। ठीक है, क्या करता है, थोड़ा सा उसको डाउनग्रेड करके दोनों को कम, इसको JSX को कंपाइल कर देगा और ट्रांसफॉर्म करके दे देगा आपको, लो भैया अब तो आप समझ जाएंगे। तो ब्राउजर समझ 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 लेता है। यानी कि बेबल का यहाँ पर रोल होता है। देख लीजिए, साफ साफ समझ समझ में आएगा आप लोगों को लोगों को। देखिए मैंने यहाँ पर क्या लिखा लिखा हुआ है कि this is simple JSX code, ठीक है, but browser does not understand this JSX because it's not a valid JavaScript code. ये क्या है, ये वैलिड जावास्क्रिप्ट का कोड नहीं है, क्योंकि जावास्क्रिप्ट में आप HTML का कोड असाइन नहीं कर सकते हैं। देखिए लिखा होगा this is because we are assigning an HTML tag to a variable that is not a string but but just HTML code. अगर आप जावास्क्रिप्ट का अगर कोड करते तो ये स्ट्रिंग फॉर्मेट में होना चाहिए था, जबकि ये HTML का एलिमेंट है, ठीक है, तो ये सपोर्ट नहीं करेगा। इसको ब्राउजर समझ नहीं पाता है क्योंकि इस कोड को इनवैलिड समझता है। ऐसा अंडरस्टैंड करने का उसके अंदर कोड ही नहीं किया गया ब्राउजर के इंजन के अंदर, ठीक है। So to convert it to browser understandable JavaScript code we use a tool like Babel which is JavaScript compiler compiler transpiler, ठीक है। अब इसको ब्राउजर के अंडरस्टैंड अंडरस्टैंडेबल जावास्क्रिप्ट कोड में कन्वर्ट करने के लिए बेबल को यूज में लिया गया है, ठीक है। अब आप बोलेंगे सर हम तो बेबल को इंस्टॉल करते नहीं है, ठीक है, तो बेबल को हम लोग इंटरनली यूज कर रहे हैं, हमारे एप्लीकेशन में बेबल ऑलरेडी इंस्टॉल होता है। जब भी आप लोग क्रिएट रिएक्ट ऐप के द्वारा या यूजिंग वीट आप प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं कमांड के थ्रू, या तो आप वीट के थ्रू या क्रिएट रिएक्ट ऐप के थ्रू, तो क्या होता है, बेबल भी उसमें बाय डिफॉल्ट इंटरनली इंस्टॉल हो जाता है। और उसका रोल यही है क्या, JSX के कोड को ट्रांसफॉर्म करना, ब्राउजर के अंडरस्टैंडेबल जावास्क्रिप्ट कोड में चेंज करना, ताकि इस जावास्क्रिप्ट, ताकि जो ब्राउजर है आपके JSX के कोड को समझ जाए, ठीक है। उसको क्या करता है, जैसा ब्राउजर को समझ में आना चाहिए जावास्क्रिप्ट, वैसे सिंटैक्स में उस, उस JSX के कोड को ट्रांसफॉर्म कर देता है, ठीक है। हम क्या करेंगे इस वीडियो में, बिल्कुल ही फ्रेश यूजिंग वीट आपको प्रोजेक्ट क्रिएट करके दिखाएंगे और दिखाएंगे कि इंटरनली उसमें बेबल भी इंस्टॉल्ड है और उस बेबल का रोल यह है कि JSX, JSX के कोड को ट्रांसफॉर्म, ट्रांसफाइल करना। ठीक है, जेएसएक्स, बेबल केवल इतना ही नहीं करता है, बेबल बहुत कुछ करता है। हम आने वाले वीडियो में बेबल के बारे में भी आप लोगों को डीप में नॉलेज देंगे। हालांकि बेबल का कोड आपको खुद से करना नहीं होता है, इंटरनली बेबल खुद यूज में लिया जाता है रिएक्ट एप्लीकेशन के द्वारा। ठीक है, लेकिन जहां पर आप इंटरव्यू देने जाइएगा वहां पर बेबल से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, क्वेश्चन रेज किया जाता है, इसलिए बेबल के बारे में भी आपको नॉलेज होना मस्ट है। ठीक है, तो आने वाले दिनों में, आने वाले वीडियो में हम बेबल के बारे में भी आप लोगों के लिए अच्छे तरीके से इन डीप वीडियो लेकर के आएंगे, तो बने रहिए आप लोग। देखिए थोड़ा सा पॉइंट और भी है कि using JSX is not compulsory. React JS के डेवलपमेंट में JSX को यूज करना मैंडेटरी नहीं किया गया, कंपलसरी नहीं है, but it is highly recommended by programming in React by React team. ठीक है, as it makes the development process easier as the code becomes easy to write and read. ठीक है, ये रिकमेंड किया गया है कि अगर आप रिएक्ट JS पर आप एप्लीकेशन डेवलप करना चाहते हैं तो आप JSX को यूज कर लीजिए। अगर आप JSX यूज करते हैं तो आपका जो कोड है वो अंडरस्टैंडेबल, अंडरस्टैंडेबल रहता है। ठीक है, आप उसको इजी तरीके से राइट कर सकते हैं, इजी तरीके से रीड कर सकते हैं, इजी तरीके से कोई दूसरा डेवलपर उसको अंडरस्टैंड कर सकता है। इतना अगर इतना उसका सिंटैक्स इजी हो जाएगा। अगर आप JSX का कोड नहीं करते हैं और आप रिएक्ट JS में आप कोड करना चाहते हैं, ठीक है, तो कर सकते हैं, मैंडेटरी नहीं है ये, लेकिन जो आप कोड करेंगे वो काफी कॉम्प्लेक्स होता है और विदाउट JSX पॉसिबल भी नहीं है। इतना कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, हो जाएगा आपका एप्लीकेशन, पॉसिबल नहीं है उसको, उस एप्लीकेशन को डेवलप करना। ठीक है, इसीलिए हाईली रिकमेंडेड कर, करता है रिएक्ट का टीम यहाँ पर कि आप JSX यूज कर लीजिए, लेकिन मैंडेटरी नहीं है, कर सकते हैं। अगर, अगर आपको लगता है कि नहीं हम जुझारू हैं या यार हम तो कुछ भी कर सकते हैं, कर लीजिए। ठीक है, बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, आप कोड कर ले रहे हैं, दूसरे को समझ में भी नहीं आएगा, कर सकते हैं लेकिन रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि वो कोड काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो जाएगा और मैनेजेबल भी नहीं रहेगा और बहुत ज़्यादा वहाँ पर आपको लाइन ऑफ कोड भी करना पड़ेगा। ठीक है, अगर आप JSX का कोड करते हैं तो आप लोग इजीली तरीके से कर सकते हैं, क्योंकि आपको HTML का स्ट्रक्चर पता है, HTML में आपका हाथ साफ है, ठीक है, और जावास्क्रिप्ट में भी आपका हाथ साफ है, बस दोनों को मिक्स कर देना है, हो गया JSX। और यही JSX आपको React JS में बहुत ज़्यादा सारे जगह पर यूज करना है। ठीक है, तो टेंशन ही नहीं, टेंशन ही नहीं जाता है। हमें जावास्क्रिप्ट भी आती है, हमें HTML भी आती है, हमें रिएक्ट JS का कोड जो है एलिमेंट क्रिएट करने का वो नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो नहीं समझ में आ रहा होगा, ठीक है, टेंशन मत लीजिए, एग्जांपल के थ्रू समझाएंगे तो आपको सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है। देख लीजिए, JSX is one of the core concept of React. Core concept है, बिना इसके आप React JS में काम नहीं कर पाएंगे। So if you understand it well you will be able to write better React code. अगर आप इसको अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं, ठीक है, तो आप अच्छे तरीके से React JS में कोड कर सकते हैं, आपको कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं होगा। आप कितना भी बड़ा रिक्वायरमेंट को आप अच्छे तरीके से यहाँ पर मीट कर पाएंगे और उसको आप यहाँ पर प्रोजेक्ट में लिख पाएंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं, हम लोग प्रैक्टिकल करके देखते हैं कि JSX मतलब क्या क्या होता है। JSX हमने थ्योरेटिकल समझा और हम प्रैक्टिकल समझेंगे। उसके लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक नया एप्लीकेशन क्रिएट करेंगे और उसी एप्लीकेशन में JSX का सारा एग्जाम्पल करेंगे। आने वाले वीडियो में भी इसी एप्लीकेशन का यूज करेंगे हम लोग, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं प्रैक्टिकल। तो हम लोग आ गए डेस्कटॉप पर, और जैसे कि आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा, अगर आप अगर आप लोग फॉलो करते होंगे हमारा वीडियो तो सारा एप्लीकेशन हम लोग इस यूट्यूब फोल्डर के अंदर बनाते हैं, ठीक है। तो इसी के अंदर हम लोग बनाएंगे अपना एप्लीकेशन भी, आज भी एक नया, ठीक है। तो मैं करता हूँ क्या, राइट क्लिक, न्यू विंडो और यूजिंग वीट बनाएंगे। तो कमांड क्या होता है, आप लोग वीडियो को पॉज करिए और सोचिए, क्योंकि हमने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ आप लोगों को लोगों को। एक होता है क्या क्रिएट रिएक्ट ऐप के द्वारा, दूसरा होता है क्या वीट के द्वारा। तो वीट के द्वारा हम लोग बनाएंगे एप्लीकेशन। क्यों वीट बनाते के थ्रू हम लोग यहाँ पर क्रिएट कर रहे हैं एप्लीकेशन, ये ऑलरेडी हमने बताया हुआ है। बहुत ही बहुत ही ज़्यादा इसका क्या है, फास्ट काम करता है आपका यहाँ पर वीट, ठीक है। तो टर्मिनल ओपन कर लिया। सबसे पहले हम यहाँ पर फाइल पर जाएंगे, न्यू फोल्डर, डेस्कटॉप पर जाएंगे और यूट्यूब को हमने कर लिया सिलेक्ट फोल्डर को, ठीक है। और यहाँ पर क्या लिखेंगे, npm क्या क्रिएट, npm create vite, ठीक है, npm create vite। इसको थोड़ा सा बड़ा कर दूं, लीजिए। देखिए तो क्या मांग रहा है आपसे, प्रोजेक्ट का नेम। प्रोजेक्ट का नाम आप यहाँ पर लिख दीजिए। प्रोजेक्ट का नाम मान लीजिए मैं यहाँ पर दे देता हूँ क्या, J S X J S X app नाम दे दिया, JSX ऐप, ठीक है।
या बोल रहा है क्या कि पैकेज का नाम क्या देना है, ठीक है, तो सेम रहने दीजिए, क्या दिक्कत है। अब इसमें से कौन सा आपको चाहिए, रिएक्ट जेएस, ठीक है, तो रिएक्ट जेएस आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। बोल रहा है कि कौन सा लैंग्वेज चाहिए, तो कर लिया क्या जावास्क्रिप्ट, ठीक है, देख लीजिए यहाँ पर बना करके दे दिया। आप यहाँ पर न्यू फाइल पर जाइए, ओपन फोल्डर, और यूट्यूब के अंदर हमने बनाया क्या JSX, और यहाँ से कर लिया क्या सिलेक्ट फोल्डर, ठीक है। देखिए तो अभी इसमें नोट फोल्डर नहीं है, बाकी सारा चीज़ बन करके आ गया, ठीक है। और यहाँ पर अब आएंगे टर्मिनल ओपन कर लेंगे और क्या कर देंगे, सारा पैकेजेज आपका यहाँ पर ऑलरेडी है पैकेज डॉट जेसन के अंदर, ठीक है। इसको हमने इंस्टॉल करना है, तो क्या करेंगे, just npm install, npm install, ठीक है। तो बहुत ही कम टाइम में ये आपका एप्लीकेशन क्रिएट कर देगा, देखते हैं, ठीक है। तो जैसे ही इंस्टॉल हो जाएगा क्या करेंगे, इसको रन करके देखेंगे, ठीक है। तो रन करने का, डेवलपमेंट मोड में रन करने का जो कमांड होता है क्या होता है, npm run dev, यानी कि npm run dev, dev मतलब क्या, डेवलपमेंट, ठीक है। अगर आप लिखेंगे तो ये क्या करेगा, एक पोर्ट पर आपको ये रन करके दे देगा, ठीक है। उस पोर्ट को आप कॉपी कर लीजिए, ब्राउजर पर डाल करके हिट मार दीजिए, क्या हो जाएगा, रन हो जाएगा, आपको दिखने लगेगा ब्राउजर पर, ठीक है। तो आप लोग देखेंगे क्या यहाँ पर एसआरसी के अंदर एसेट्स फोल्डर होता है, app dot J S, app, यहाँ पर बहुत सारा कोड ये करके देता है, ठीक है। मेन डॉट जे एस ये आपका क्या है, मेन कंपोनेंट है, ठीक है। तो इस पर हम लोग कुछ भी नहीं करेंगे, इसको एज it is रहने देंगे, ठीक है। और ये आपका क्या है, ऐप डॉट जे एस आपका ये रूट कंपोनेंट है, ठीक है, मेन कंपोनेंट जहाँ पर कि आप अपना कोई भी कोड कर सकते हैं, ठीक है। एक बार ये क्रिएट हो जाने दीजिए, ठीक है। तो रन हो गया, देख रहे कितना कितना फास्ट ये रन करके आपको दे दिया। ब्राउजर ओपन करिए और यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए और देख लीजिए इसका look and feel Vite plus React, ठीक है, ये है, ठीक है। तो हम ये सब देख चुके हैं, उस पर हम फोकस नहीं करने वाले हैं अब, ठीक है। हमने नया बनाया एप्लीकेशन इसलिए ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो, क्योंकि अब यहाँ से एक हम लोग नया कंसेप्ट देखने जा रहे हैं, क्या, JSX, ठीक है। जब जब हम लोग कोई नया कंसेप्ट देखेंगे तो हम लोग यहाँ पर एक नया एप्लीकेशन क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। और अब जैसे कि JSX है, JSX के बहुत सारा वीडियो हम लोग यहाँ पर लेकर के आने वाला है, ठीक है। तो JSX का जो भी वीडियो होगा अब इसी एप्लीकेशन पर बनाएंगे हम लोग, ठीक है, क्योंकि हर वीडियो में बनाना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। हम यहाँ से ये सारा चीज़ हटाएंगे, ठीक है, इसको रहने देते हैं। यहाँ से हम लोग अभी CSS का काम नहीं करने वाले, यहाँ से हटा दिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ये सब रहने दीजिए। आप यहाँ पर आइए, अब ये file app dot C S S को हटा दीजिए, कोई काम नहीं है हमें, ठीक है। इसको भी index dot C S S को भी हटा दीजिए, कोई काम नहीं है हमें, ठीक है, बस main dot J S X और app dot J S X, ठीक है। एसेट्स का भी काम नहीं है हमें, ठीक है, अभी रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, इसका बिना कोई काम नहीं है। देखिए इंडेक्स डॉट जे एस एक्स पर क्या है, एक डिव है जिसका रूट क्या है, जिसका क्या है, आईडी रूट है, ठीक है। इसी रूट के अंदर हमारा क्या है, देख लीजिए यहाँ पर रूट हम रेंडर कर रहे हैं क्या, अपना ये ऐप कंपोनेंट, ठीक है। यानी कि अब हम मेन डॉट जे एस एक्स पर कुछ नहीं करेंगे, जो भी कोड करना होगा हम क्या कहाँ करेंगे, ऐप डॉट जे एस एक्स पर, ठीक है। देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले हैं, इस ऐप डॉट जे एस एक्स पर क्या आ, एक फंक्शन बेस्ड कंपोनेंट बना लेते हैं, ठीक है। फंक्शन नाम दिया हमने क्या, ऐप, नाम दिया क्या हमने, ऐप, ठीक है। और यहाँ पर देख लीजिए हमने लिया क्या है, लेट बहर कौन जो लेना है आप वो ले लीजिए। मैंने लिया मान लीजिए क्या कौन या छोड़िए ना, हम ले लेते हैं क्या लेट, जो भी लेना ले लीजिए। हमने यहाँ पर क्या लिया, E L M E N T element ले लिया मैंने, ठीक है। या हमने यहाँ पर दे दिया क्या, मान लीजिए my E L E M E N T my element, ठीक है। और इसके अंदर हम लोग क्या कर दिए, एक एच वन ले लेता हूँ, देख लीजिए। और यहाँ पर मैं लिखता हूँ क्या, यहाँ पर मैं ले लेता हूँ क्या, this is J S X code कर देता हूँ, this is J S X code. देख लीजिए अब ये क्या है, ये क्या है, ये यहाँ से लेकर क्या तक क्या है, जावास्क्रिप्ट, यहाँ से लेकर क्या तक क्या है, एच टी एम एल, दोनों को हम लोग एक साथ लिख लिए, यही तो है जावास्क्रिप्ट, सॉरी JSX। JSX का कोड यही है, क्योंकि आप यहाँ पर क्या कर लिए, जावास्क्रिप्ट के, के साथ आपने क्या कर दिया, एच टी एम एल का कोड कर दिया, आपने जावास्क्रिप्ट के कोड के वेरिएबल में आपने एच टी एम एल का एलिमेंट असाइन कर दिया। ये पॉसिबल हो पा रहा है ड्यू टू JSX, और इसको ब्राउजर समझ नहीं पाएगा। तो यहाँ पर क्या रोल में आएगा, कौन समझाएगा ब्राउजर को, ब्राउजर जो समझ पाएगा उस कोड में कौन ट्रांसफॉर्म करेगा इस JSX के कोड को, बेबल। और बेबल को हम लोग देख लीजिए यहाँ पर इंस्टॉल नहीं किए, तो बेबल हम लोग इंस्टॉल करते नहीं है बाय डिफॉल्ट। जो वीट आप क्रिएट करे किए वीट के थ्रू जो आपने बनाया एप्लीकेशन, उसमें बाय डिफॉल्ट इम्प्लिसिटली बेबल को इंस्टॉल कर दिया गया है। देख लीजिए कहाँ पर देखेंगे आप, जैसे नोड मॉड्यूल्स में आकर देख लीजिए, देख लीजिए एट द रेट बेबल यहाँ पर मिल रहा है, इतने सारे इसके पैकेजेज इंस्टॉल हैं बेबल के, देख लीजिए, ठीक है। तो अब यही बेबल आपका यहाँ पर इस इस कोड को क्या करता है, ट्रांसफॉर्म करता है, ब्राउजर के अंडरस्टैंडेबल जावास्क्रिप्ट के कोड में चेंज करता है, ठीक है। इसको हम लोग क्या कर दिया, सिंपली रिटर्न ये देख लीजिए हो गया, यही आपका जावा बेबल हो गया, सॉरी यही हो गया आपका क्या JSX, ठीक है। अब इसको मुझे यहाँ पर यूज में यूज में लेना है ना, जैसे देख लीजिए ये जो मेन है यहाँ पर, इसको यहाँ पर कर लीजिए, यहाँ पर ये ऐप, ठीक है, चूंकि इंपोर्ट कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर, ठीक है, तो इसको मुझे क्या करना पड़ेगा, एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट डिफॉल्ट, क्योंकि यहाँ पर क्या है, डिफॉल्ट एक्सपोर्ट, डिफॉल्ट इंपोर्ट है, ठीक है, तो यहाँ पर हमें डिफॉल्ट एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। हो गया, देख लीजिए, रन करके देख लेते हैं।
देख लीजिए this is JSX code. F twelve भी करके देख लीजिए, एलिमेंट में आइए, देख लीजिए, देख लीजिए आगे यहाँ पर एच वन के अंदर क्या, this is JSX code. Browser पर आ गया, मतलब क्या ब्राउजर इसको समझ लिया, ठीक है। और हमने क्या किया, JSX का कोड लिखा, HTML और जावास्क्रिप्ट को मिक्स करके हमने कोड कर लिया। यही है आपका क्या, JSX, ठीक है। अब रही बात कि देखिए अब हम JSX का कोड यहाँ पर क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें HTML भी लिखना आता है, हमें जावास्क्रिप्ट में भी कोड करना आता है, बस दोनों को मिक्स कर लीजिए, आप रिएक्ट जेएस में कोड करने लगे। अगर आप ये सारा काम नहीं करते, ठीक है, JSX बनाया गया है डेवलपर का काम इजी करने के लिए। अगर मान लीजिए अगर हमें यही काम, अगर हमें हम अगर ये काम नहीं करते तो रिएक्ट जेएस का कोड क्या है, रिएक्ट जेएस का कोड यहाँ पर क्या है, देख लीजिए क्या करते हैं हम लोग, इसी कोड को रिएक्ट जेएस के टर्म में करते हैं और वो देखिएगा वो कितना टफ लगेगा आपको। एक्सपोर्ट डिफॉल्ट क्या फंक्शन, ऐप नाम दे दिया, ठीक है। और यहाँ पे क्या, क्या करते हैं, let my element, my element, और इसमें क्या करते हैं, इसमें हम लोग देख लीजिए अब यहाँ पर इंपोर्ट करेंगे क्या, इंपोर्ट रिएक्ट फ्रॉम रिएक्ट, ठीक है। और यहाँ पर ये रिएक्ट, ये रिएक्ट डॉट क्रिएट एलिमेंट, देख लीजिए अब एलिमेंट क्रिएट करेंगे HTML का, क्या कौन सा एलिमेंट क्रिएट करना है, यहाँ पर कौन सा एलिमेंट है, एच वन एलिमेंट। आप यहाँ पर सिंगल कोट्स के अंदर एच वन एलिमेंट ले दीजिए, ठीक है, कॉमा, देख लीजिए क्या मांग रहा है आपसे, प्रॉप्स। अब ये प्रॉप्स क्या होता है, टेंशन मत लीजिए। प्रॉप्स यहाँ पर क्या होता है देख लीजिए, इस एलिमेंट के रिगार्डिंग कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन, कोई एडिशनल एट्रीब्यूट्स, ठीक है। अभी हम यहाँ पर नल पास करेंगे, ठीक है। इसके बारे में भी आगे हम आप लोगों आप लोगों को डीप में वीडियो लेकर के आएंगे कि क्रिएट एलिमेंट क्या होता है, इसमें कौन कौन सा पैरामीटर भेजते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमें भेजना होता है क्या, प्रॉप्स, यानी कि प्रॉपर्टी, इसका कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी एट्रीब्यूट्स, ठीक है। जैसे हमें स्टाइल लगाना है, आईडी सेट करना है, इस पर क्लास अप्लाई करना है, ठीक है, सब कुछ हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं ऑब्जेक्ट के फॉर्म में ऐसे, ठीक है। वो सब बात की बात है, अभी हमें यहाँ पर कुछ भी पास नहीं करना है, जस्ट पास नल, ठीक है, नल पास कर दिया हमने। उसके बाद क्या, अब इस एच वन के अंदर इसका चिल्ड्रन क्या पास करेंगे, यहाँ पर क्या दिखाना है एच वन के अंदर, दिस इज दिस, यही इसका चिल्ड्रन है ना। इस एच वन के अंदर हमें क्या रखना है, ये देखिए इस एच वन टैग का ये चिल्ड्रन हो गया क्या, this is JSX code. Copy करा हमने और यहाँ पर स्ट्रिंग फॉर्मेट में डाल दिया हमने क्या, दिस इज JSX कोड, देख लीजिए। और क्या कर देंगे आप लोग, हम लोग रिटर्न ये देख लीजिए, अभी भी आएगा आपका जो पहले आउटपुट आ रहा था, देख लीजिए। इसको छोटा कर दीजिए, मान लीजिए इसको भी छोटा कर दीजिए, इसको ऐसे बंद कर दीजिए।
इसको थोड़ा सा और छोटा कर दूं, ठीक है, देख लीजिए, समझ में आया। इसको राइट क्लिक करके क्या कर लीजिए, फॉर्मेट, देख लीजिए क्या हो गया। यहाँ पर आपको आउटपुट दिख रहा है क्या, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लीजिए ऐसे, या इसको नीचे कर लीजिए। देखिए आगे यहाँ पर क्या H one this is JSX code, यहाँ पर आउटपुट भी दिख रहा है, ठीक है। तो रिएक्ट जेएस आपको बोलता है कि आप ऐसे कोड करिए, रिएक्ट जेएस बोलता है कि आप ऐसे कोड करिए, आप एलिमेंट क्रिएट करिए, ठीक है। तो आप ऐसे एलिमेंट क्रिएट करिएगा तो कितना एलिमेंट क्रिएट करिएगा, आप लोगों को आइडिया है कि जब आप प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट बनाते हैं तो वहां पर बहुत सारा आपको एलिमेंट लेना होता है, div, span, text box, button, radio button, check box, table, T R T D, ठीक है, बहुत सारा आपको टैग लेना होता है, ठीक है। और तो सबके लिए आपको ऐसे एलिमेंट क्रिएट करना पड़ेगा, React dot create element H one, React dot create dot element input, ऐसे ऐसे, ठीक है। तो आप आपका तो हाथ इस पर साफ ही नहीं है, क्योंकि ये तो रिएक्ट के टर्म में आपसे कोड करने के लिए बोल रहा है रिएक्ट जेएस। हमारा हाथ किसमें साफ है, हमारा हाथ साफ है एचटीएमएल का कोड लिखने में। अगर हमें कितना भी बड़ा अगर फॉर्म बनाना हो एचटीएमएल में, हम पांच मिनट में बना सकते हैं। और उतना ही बड़ा मान लीजिए कि एक रजिस्ट्रेशन का फॉर्म बनाना है हमें एचटीएमएल में, डिजाइन करना है एचटीएमएल का कोड है, ठीक है, हम उसको पांच मिनट में कर सकते हैं। और वही फॉर्म को, वही एचटीएमएल के कोड को अगर हमें इस तरीके से लिखना होगा, ठीक है, तो हमें आधा घंटा एक घंटा भी लग जाएगा, ठीक है। तो ये डेवलपर के लिए बहुत ही हेडक हो जाएगा कि कैसे करेंगे यार इसको, ठीक है। अब इसी चीज को आसान करने के लिए क्या लाया गया, JSX, क्योंकि रिएक्ट की टीम को पता है कि कोई भी डेवलपर ऐसे कोड करने में सक्षम नहीं है, या उनको भी लगता है कि सक्षम होगा भी कैसे, इसको बड़ा कर लेते हैं क्योंकि दिख नहीं रहा साहब, होगा भी कैसे, क्योंकि ये काफी टफ है ना, एक एक एलिमेंट क्रिएट करना है यहाँ पर। अब इस H1 के अंदर मान लीजिए कुछ और रखना होगा, फिर यहाँ पर लिखिए रिएक्ट डॉट क्रिएट एलिमेंट, उसके अंदर कुछ और रखना होगा, फिर क्रिएट करिए React dot React dot create element, ठीक है। तो ये काफी टफ हो जाता है। जैसे देख लीजिए ना, मान के चलिए सपोज कर लीजिए कॉपी करा हमने, ये पेस्ट करा, छोटा सा एग्जांपल आप लोग देख रहा हूँ, थोड़ा सा टफ करके। जैसे अब मान लीजिए कि हम यहाँ पर क्या करते हैं, एक एक डिव लेते हैं, डिव लिया हमने, इस डिव के अंदर हमने क्या कर दिया, सिंपली एच वन डाल दिया, कुछ भी नहीं किया, एक एच वन ले लिया और एक यहाँ पर क्या ले लिया, एक पैराग्राफ ले लिया, और यहाँ पर दे दिया क्या, H E double L hello Ajit कर देता हूँ, हेलो अजीत, ठीक है। दिस इज, यहाँ पर करता हूँ क्या, नॉट JSX कोड, ये JSX का कोड नहीं है ना, JSX का कोड कौन है यहाँ पर, ये है, ये तो रिएक्ट का कोड है, ठीक है। देखिए अब ये क्या है, हमने एक डिव के अंदर एच वन को रख दिया और फिर हमने पैराग्राफ को भी रखा, ठीक है। देख लीजिए आउटपुट दिख रहा होगा आप लोगों को यहाँ पर।
बड़ा करता हूँ, देख लीजिए ये एच वन और यहाँ पर क्या पैराग्राफ देख लीजिए, डिव के, डिव के अंदर एच डी, ये डिव, डिव के अंदर क्या है एच वन और ये पैराग्राफ है ना। अब अगर इसी कोड को अगर मुझे इस रिएक्ट के टर्म में लिखना होता, मतलब क्या विदाउट JSX, देख लीजिए JSX के साथ लिखना था, यहाँ पर कितने अच्छे तरीके से हमने, हमने लिख लिया। और कितना भी बड़ा बड़ा HTML का कोड अगर हमें लिखना हो तो यहाँ पर मिनटों में हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन वही चीज देख लीजिए, अब यहाँ पर अगर हमें लिखना होगा कितना टफ हो जाएगा। अब क्या करना, हमने सबसे पहले डिव लेना है, यानी कि सबसे पहला एलिमेंट क्या है डिव। तो यहाँ पर क्या करेंगे देख लीजिए, इसको एक बार कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पर क्या करेंगे, एलिमेंट कौन सा क्रिएट करना है हमने डिव। इस डिव के अंदर कंटेंट क्या है, कोई टेक्स्ट वगैरह तो है नहीं, क्या है एच वन टैग है पहला बात, ठीक है। तो यहाँ पर ये चिल्ड्रन है, यहाँ पर क्या करेंगे ब्लैंक रखेंगे क्योंकि इस डिव के अंदर डायरेक्टली कुछ है नहीं, ठीक है। अगर यहाँ पर कुछ होता है ऐसा कोई भी चीज तो यहाँ पर हम लोग लिखते हैं, ठीक है। इसके अंदर कुछ है नहीं, ठीक है। यहाँ पर कॉमा दीजिए और वापस से क्या लिखिए, रिएक्ट डॉट क्रिएट एलिमेंट, ठीक है। और वापस से यहाँ पर कौन सा क्रिएट करना है एलिमेंट, देख लीजिए एच वन, एच वन एलिमेंट, ठीक है। कॉमा, यहाँ पर प्रॉप्स में कुछ नहीं पास करना अभी हमें, नल, ठीक है। और यहाँ पर इसका, इसका चिल्ड्रन क्या है, इसका चिल्ड्रन है this is not a J, this is not a JSX, क्या पास कर दिया, this is not a JSX code, ठीक है। और फिर से देखिए, और फिर हमें क्या करना है, एक पैराग्राफ भी लेना है। फिर हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, इसी ब्रैकेट के अंदर देख लीजिए, यहाँ पर कॉमा, फिर से क्या रिएक्ट डॉट क्रिएट एलिमेंट, और यहाँ पर क्या कौन सा पैराग्राफ एलिमेंट, नल पास कर दिया, और यहाँ पर क्या H E double L O hello Ajit. देख रहे हैं कितना टफ लग रहा है, थोड़ा सा हिलेगा इधर उधर आपको समझ में नहीं आएगा। और इसको अगर किसी को दिखाएं, ठीक है, तो इसको किसी को समझ में नहीं आएगा कि ये क्या है, ठीक है। तो ऐसा कोड को क्या करना है, अगर हम इसको किसी को भी दिखाएंगे, अगर एक दिन भी अगर कोई वेब डेवलपमेंट पढ़ा होगा तो इसको समझ पाएगा, लेकिन इसको समझना काफी टफ है, ठीक है। आपको यहाँ पर विजुलाइज करना पड़ेगा कि इसका आउटपुट क्या आएगा, ठीक है। देख लीजिए आउटपुट आपके यहाँ पर सही आ रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं, देख लीजिए आ गया। गलत गलत पैराग्राफ कहाँ है, गलत लिख दिया हमने। ये डिव, डिव के अंदर नल, देख लीजिए हमने भी गलत लिख दिया कोड, ठीक है। थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई करने की कोशिश करते हैं। एच वन के अंदर this is not a JSX code, ठीक, और ये पैराग्राफ, पैराग्राफ के अंदर ये ठीक है। अच्छा ये ब्रैकेट यहाँ पर बंद, ठीक है, ये ब्रैकेट यहाँ पर बंद हो जाएगा, फिर क्या पैराग्राफ, देख रहे हैं ना कितना थोड़ा सा टाइपो हो गया, ये इसका ये एलिमेंट यहाँ पर बंद देखिए, क्योंकि एच वन, एच वन के बाहर है ना पैराग्राफ, देखिए ये एच वन के बाहर है पैराग्राफ, इसलिए एच वन क्या हो गया, बंद हो गया यहाँ पर। इसके बाद ये पैराग्राफ देख लीजिए, अब ये सही आएगा आउटपुट इसका, देख लीजिए ये एच वन, ये इसका पैराग्राफ आउटपुट देख लीजिए यहाँ पर, इसका जो एच टी एम एल का कोड है देख लीजिए, ये डिव, ये एच वन, ये पैराग्राफ कोड। अगर आप देख लीजिए आपने यहाँ पर इतना टफ कोड लिखा, दो तीन एलिमेंट लिखने में हमें इतना टाइम लग गया, ठीक है, और देख लीजिए उसका एच टी एम एल इसका कितना ईजी है, इतना ईजी है, तब जाकर कैसा कोड ये जनरेट करता है ब्राउजर पर, ठीक है। अगर हमें अब आप लोग खुद ही डिसाइड कर लीजिए कि आपको ये इजी लग रहा है या आपको ये इजी लग रहा है, ठीक है। इसीलिए जो रिएक्ट है वो आपसे हाईली रिकमेंड करता है कि आप रिएक्ट के टर्म में कोड मत करिए, ठीक है। ये काफी आपका कोड लेंदी करेगा, कॉम्प्लिकेट कर देगा। आपको कोड करना है तो आप क्या कर लीजिए, जेएसएक्स का कोड कर लीजिए, आप एचटीएमएल और जावास्क्रिप्ट को आप मिक्स करके कोड कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि आपका हाथ ऑलरेडी साफ है क्या एचटीएमएल का कोड करने में, और पॉसिबल भी है आप यहाँ पर बड़ा बड़ा एचटीएमएल का कोड लिख भी सकते हैं, ठीक है। तो आई थिंक आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि JSX हम लोग क्यों यूज कर रहे हैं, क्यों हाईली रिकमेंडेड है कि आप JSX यूज करिए, ठीक है। आई थिंक समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को आप लोग लाइक करना ना भूलें और दोस्तों में भी शेयर करिए, और वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग वीडियो में कमेंट कर करके आप लोग हमको इंकरेज कर सकते हैं। और कोई भी अगर आप लोगों को टॉपिक समझ में नहीं आया या आप लोगों को लगता है कि ये टॉपिक और अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करिए या किसी टॉपिक पर वीडियो बनाइए, तो आप लोग वीडियो में कमेंट करिए। हालांकि रिएक्ट जेएस के सीरीज में रिएक्ट से ही रिलेटेड आप लोग कमेंट करिए कि इस टॉपिक पर और अच्छे तरीके से वीडियो बना करके दीजिए, ठीक है। तो हम लोग उसको क्या करेंगे, कंसीडर करेंगे, किसी आने वाले हम अपकमिंग वीडियो में उसको अपलोड करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में JSX के ही अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।